दोस्तों बात करते हैं कक्षा दस विज्ञान की, तो आप सबको पता होगा जो 2020 में विज्ञान का पेपर हुआ था उसमें जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए थे वो सब आपको आज सॉल्व कराएँगे और इसी क्वेश्चन से मिलते जुलते अर्थात इसी लेवल के क्वेश्चन आप तैयार करके जाएँगे ताकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन गलत ना हो। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लिखा है, इसमें पेपर में लिखा है, पेपर में निर्देश दिए गए हैं, तो इसको पलट के आगे देखते हैं। तो यहाँ से आपके क्वेश्चन की शुरुआत है। यहाँ से ये आपका पहला क्वेश्चन है, खंड का का पहला क्वेश्चन है। आप सबको दिख रहा है कि स्वस्थ आंख का निकटतम बिंदु क्या होता है। स्वस्थ आंख का निकटतम बिंदु क्या होता है, मतलब कितनी पास की वस्तु को हम देख सकते हैं तो निकटतम जो बिंदु होता है पच्चीस सेंटीमीटर होता है। और अगर ये तो जरूरी नहीं रिपीट हो जाए, लेकिन अगले पेपर में अधिकतम पूछ सकता है तो अधिकतम होता है अनंत। क्या होता है? अनंत। चलिए अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। <coughs> अगला क्वेश्चन, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है, उसकी वक्रता त्रिज्या क्या होगी? तो आपको पता होगा जो आर बराबर त्रिज्या क्या होती है, आर बराबर होता है टू एफ। क्या होता है? Two F. तो फोकस दूरी इसमें दिया है एफ, 20 दिया है तो टू इंटू एफ कितना दिया? 20, तो 20 दुना 40 हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसमें, ये तीसरा वाला हो जाएगा, 40 सेंटीमीटर हो जाएगा, वक्रता त्रिज्या हो जाएगी। अगला क्वेश्चन बहुत इजी पूछा गया, प्रतिरोध का मात्रक क्या है? तो आप सबको पता होगा जो प्रतिरोध है ये किसका मात्रक है, तो ओम का मात्रक है। किसका मात्रक है? ओम का मात्रक है, अर्थात ओम जो है वो प्रतिरोध का मात्रक है। ओके, आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, वैद्युत मोटर परिवर्तित करता है रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, ये तो होगा नहीं। यांत्रिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में ये भी नहीं होगा। यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में ये भी नहीं होगा। वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में चौथा आपका सही हो जाएगा। तो भैया फिजिक्स में आपने देखा ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जितने भी ये ऊर्जा को बदलने वाले यंत्र हो गए और मात्रक हो गए, ये सब याद कर लेंगे, यहीं से आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाएँगे। अब चलिए आगे बात करते हैं केमिस्ट्री की। का पीएच मान है क्या है? शुद्ध जल का पीएच मान है, तो शुद्ध जल का पीएच मान होता है सेवन। कितना होता है? सेवन होता है। अगला, निम्नलिखित में कौन सी धातु साधारण ताप पर जल से अभिक्रिया करती है? तो ये होगा सोडियम। क्या होता है? सोडियम होता है जो साधारण ताप पर जल से अभिक्रिया कर लेती है, इसीलिए इसको केरोसिन में रखा जाता है। आगे देखेंगे प्रोपेनॉल में क्रियात्मक समूह है, तो ये सबको पता होगा OH। क्या होगा? OH होगा। तीसरा आंसर सही हो जाएगा। बस ये हो गए तीन क्वेश्चन किसके? केमिस्ट्री के पूछे गए 2020 में। अब बात करते हैं जीव विज्ञान की। किसकी बात करते हैं? जीव विज्ञान की बात करते हैं। तो यहां से इसके क्वेश्चन है, यहां से पादप में जाइलम उत्तरदायी है, तो जाइलम किसका संवहन करता है? जल का, ये सबको पता होगा। तो फ्लोएम भी याद रखेंगे, जो फ्लोएम होता है वो फूड का वहन करता है। जाइलम जल का पादपों में वहन करता है, फ्लोएम फूड का वहन करता है, तो दोनों याद रखेंगे। तो इसमें पहला आंसर सही हो जाएगा।
आगे देखेंगे, गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं करते हैं? गर्म जल प्राप्त करने के लिए सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं करते हैं? <laughs> तो जिस दिन धूप नहीं होगा तो सौर जल पैनल का कोई काम नहीं, तो बादलों वाले दिन क्या हो जाएगा? बादलों वाले दिन हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें है, अगला क्वेश्चन है मस्तिष्क जो ब्रेन होता है उत्तरदायी सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शरीर का संतुलन बनाने के लिए। तो बहुत बच्चों ने इसमें सोचने के लिए लगा दिया, लेकिन उनका गलत हो गया। इसमें इनमें से सभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इनमें से सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, निम्न में कौन सा एक मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? अंडाशय, गर्भाशय, शुक्रवाहिनी, डिंबवाहिनी। <laughs> तो जो शुक्रवाहिनी शुक्राशय है ये किसमें पाया जाता है? नर जनन तंत्र का भाग है। बाकी अंडाशय, गर्भाशय, डिंबवाहिनी या अंडवाहिनी ये सब फीमेल का भाग है। ये हो गया। बस आगे क्वेश्चन दिए हैं जो अति लघुत्तरी और लघुत्तरी दिए हैं, तो आपको दिखा देते हैं क्वेश्चन, आप देख लीजिए। ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्वेश्चन बहुत टफ नहीं, इजी हैं। अगले वीडियो में इसके जितने अति लघुत्तरी क्वेश्चन हैं और लघुत्तरी इनको सबको करवा देंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। जय हिंद।